हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए काइन मास्टर का जो लेटेस्ट वर्जन वाला जो मैंने वीडियो बनाया था, तो उस यानी काइन मास्टर एप्लीकेशन जैसे 5.0.4 वर्जन को यानी उस एप्लीकेशन में कैसे अपने वीडियो को एडिट करें, तो आज के वीडियो में मैं आपको 5.0.4 वर्जन में वीडियो एडिटिंग करना आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। इसके अलावा उसके कितने सारे इंटरफेस हैं, उसको कैसे इंटरफेस को यूज़ करना है, क्या क्या उसमें इंटरफेस यानी ऐड हुए हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो को स्किप ना करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। हेलो एवरीवन, मैं हूं सोलंकी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल सोलंकी कंप्यूटर। मेरे चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो चलिए मैं मोबाइल की स्क्रीन पर आपको लेकर जा रहा हूँ, फिर मैं आपको यानी काइन मास्टर 5.0.4 वर्जन में वीडियो एडिटिंग करना बारीकी से स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं मोबाइल की स्क्रीन पर आ गया हूं और यहां पर आ, आने के बाद में मैं काइन मास्टर की एप्लीकेशन को ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद में मेरे सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। फिर मैं आपको एक एक करके आपको इसका इंटरफेस भी बताऊँगा और उसमें वीडियो कैसे एडिटिंग करना है एक एक करके मैं इसके फंक्शन भी बताऊँगा। यानी इसका लुक ऐसा आ गया है, यानी ये जैसे कि पहले काइन मास्टर को ओपन करते थे ना तो उसका इंटरफेस अलग था, अब थोड़ा सा चेंजिंग हो गया है। तो देखिए यहाँ पर ऊपर जो दिख रहा है ना प्लस आइकॉन न्यू प्रोजेक्ट, तो न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर एंटर प्रोजेक्ट नेम, तो यहाँ पर अपने प्रोजेक्ट का नाम लिख सकते हैं। जैसे कि मैं Kinemaster video editing tutorial लिखता हूँ तो काइन मास्टर, यहाँ पर मैं काइन मास्टर, सॉरी मैं यहाँ पर टाइपिंग में मिस्टेक हो गई, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ Kinemaster video editing tutorial, ठीक है, ये मैंने लिख दिया। उसके बाद में यहाँ पर मैं एस्पेक्ट रेशियो को 16 बाई नाइन को सेलेक्ट करूँगा। सोलह बाई नाइन को सेलेक्ट करने के बाद में मैं एक विशेष बात बताना चाह रहा हूँ कि अगर आपके पास में कोई प्रोजेक्ट पहले से ही बना हुआ है अदरवाइज़ कोई एप्लीकेशन में, तो यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन दिख रहा है इंपोर्ट, आप डायरेक्ट यहाँ से भी इंपोर्ट फाइल करके इसमें ऐड कर सकते हो, ठीक है। बट अभी मैं डायरेक्टली आपको यानी एडिटिंग करना भी सिखा रहा हूँ, मेरे पास में कोई फाइल इंपोर्ट की हुई नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि सोलह बाई नाइन का रेशियो को सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद में क्रिएट पर क्लिक करेंगे। क्रिएट पर क्लिक करने के पहले यहाँ पर एडवांस का ऑप्शन आता है, यहाँ पर भी इसका भी थोड़ा देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या इसमें ऐड हुआ है। एडवांस पर क्लिक करेंगे तो देखिए फोटो डिस्प्ले मोड, और यहाँ पर देखिए फीट, फील, ऑटो, जो भी आप अपने अकॉर्डिंग सेट करना चाहते हो तो कर सकते हो। Default default photo duration set करना चाहते हो तो कर सकते हो। यहाँ से ट्रांजिशन ड्यूरेशन अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर सकते हो, ठीक है। वापस यहाँ पर क्लिक करके मैं इसको हाइड कर देता हूँ। अब यहाँ पर मैं क्रिएट पर क्लिक करूँगा। क्रिएट पर क्लिक करेंगे तो यानी पहले जो काइन मास्टर ओपन होता था वैसे का वैसा ये ओपन हो जाएगा। अब मैं यहाँ पर कुछ आ, क्लिप ऐड कर लूँगा, जैसे कि मैं डाउनलोड फोल्डर फोल्डर में गया, एक, इसके अलावा दो, तीन और चार और ये पांच क्लिप मैंने ऐड कर ली, ठीक है। अब ऐड करने के बाद में क्रॉस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में टाइमलाइन को यानी प्ले हेड को स्टार्ट पे लाएंगे। प्ले हेड को स्टार्ट पर लाने के बाद में यहाँ पर ये वीडियो देखिए इसमें टाइमलाइन में ऐड हो गया। अब यहाँ पर जैसे कि वीडियो के बीच में यहाँ पर प्लस आइकॉन दिख रहा है तो इसमें आप एनिमेशन भी ऐड कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर इफेक्ट ऐड कर सकते हो। प्लस आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ट्रांजिशन इफेक्ट आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर और इसमें से और भी अगर आपको ज़्यादा आपको ट्रांजिशन इफेक्ट चाहिए तो यहाँ पर स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर ऊपर जो स्टोर पर क्लिक करके आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर मैं अपने अकॉर्डिंग कोई भी जैसे ट्रांजिशन इफेक्ट ये फर्स्ट वाला ले लिया। उसके बाद में यहाँ पर एरो की पर क्लिक करेंगे और वापस एरो की पर क्लिक करेंगे, वापस टाइमलाइन को आगे लेके जाएंगे। उसके बाद में ये दूसरी क्लिप के बीच में भी यहाँ पर मैं अपने अकॉर्डिंग प्लस आइकॉन पर क्लिक करेंगे, इसमें भी ट्रांजिशन इफेक्ट जो भी है मैं ऐड कर लूँगा। तो ये जैसे कि मैंने ऐड कर लिया। उसके बाद में यहाँ पर एरो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में तीसरी वाली क्लिप के बीच में भी है तो यहाँ पर भी हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर भी कोई भी इफेक्ट अपने अकॉर्डिंग कोई भी ऐड कर लेंगे। उसके बाद में एरो की पर क्लिक करेंगे, वापिस फोर्थ नंबर वाली आ, जो क्लिप के बीच में प्लस आइकॉन है यहाँ पर भी क्लिक करेंगे और यहाँ पर भी अपने अकॉर्डिंग कोई भी इफेक्ट हम ऐड कर लेंगे। ये सारे के सारे इफेक्ट ऐड करने के बाद में वापस प्ले हेड को स्टार्ट पे लाना है। स्टार्ट पे लाने के बाद में यहाँ पर ये वीडियो आपका एडिटिंग हो जाएगा। अब जैसे कि इसमें अगर आपको ट्रिम करना है यहाँ से यहाँ तक तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इस कर्सर को लाना है और यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए ट्रिम एंड स्प्लिट जो कैंची का निशान दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए स्प्लिट का ऑप्शन आ रहा है तो स्प्लिट पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर एरो की पर क्लिक करेंगे तो ये स्प्लिट हो जाएगा। वापस एरो की पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर जो स्प्लिट किए उसके बीच में अगर ट्रांजिशन इफेक्ट डालना है तो प्लस पर क्लिक करके आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी इफेक्ट आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ये मैंने इफेक्ट डाल दिया और उसके बाद में ओके करेंगे, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर एरो की पर क्लिक करेंगे और इसके बाद में जैसे बीच में और भी आपको ट्रिम करना है तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जैसे कि मुझे ट्रिम करना है तो यहाँ पर कैंची के आइकॉन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में स्प्लिट पर क्लिक करेंगे तो ये स्प्लिट हो जाएगा। वापस एरो की पर क्लिक करेंगे और प्लस आइकॉन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में यहाँ पर प्रेजेंट प्रेजेंटेशन में अपने अकॉर्डिंग कोई भी इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। फिर आप यहाँ पर एरो की पर क्लिक करेंगे तो ये यानी इफेक्ट इसमें ऐड हो जाएगा। अब आपको और भी मैं इस आ, इसके ऑप्शन बता देता, फीचर्स बता देता हूँ। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए रिप्लेस का ऑप्शन आ रहा है। जैसे कि आप इस क्लिप को यानी हटाना चाहते हो और इसके बीच में इसकी जगह दूसरी क्लिप ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर रिप्लेस का जो ऑप्शन है ना, इस रिप्लेस के ऑप्शन पर क्लिक करके आप दूसरी क्लिप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं इस क्लिप को हटाना चाहता हूँ और इसकी जगह दूसरी क्लिप को ऐड करना चाहता हूँ तो यहाँ पर रिप्लेस पर क्लिक करूँगा, मेरे पास में गैलरी ओपन हो जाएगी और यहाँ पर मैं कोई भी क्लिप को ऐड करूँगा। जैसे कि ये आ, ये क्लिप मैं ऐड कर रहा हूँ तो ये क्लिप देखिए ऐड हो गई और वो क्लिप हट गई, ठीक है। अब हटने के बाद में यहाँ पर देखिए मिक्सर है तो मिक्सर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वॉल्यूम को फुल भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर और भी अपने यहाँ पर वॉल्यूम में जो भी चेंजिंग करना चाहते हो, ऑटो वॉल्यूम तो भी यानी सेट कर सकते हो। उसके बाद में एरो की पर क्लिक करेंगे, फिर और भी मैं बताता हूँ, यहाँ पर स्लिप है तो यहाँ पर स्लिप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसमें कोई छेड़छाड़ी नहीं करनी, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर स्पीड है तो स्पीड भी आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, जैसे आपको फास्ट फॉरवर्ड में या आपको यानी स्लो मोशन में करना है तो वो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में नीचे है तो यहाँ पर म्यूट ऑडियो भी कर सकते हो, कीप पिच भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में एरो की पर क्लिक करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर रिवर्स भी कर सकते हो। इसके अलावा पेन एंड जूम, यहाँ पर पेन एंड जूम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग इसको जूम और zoom zoom in zoom out कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर देखिए ये मैंने जूम किया और ये जूम आउट कर दिया, ठीक है। उसके बाद में इसको फिट करना है तो यहाँ पर इसको लॉक लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद में नीचे आते हैं फिल्टर में, तो फिल्टर भी अपने अकॉर्डिंग यहाँ से कोई भी फिल्टर लगा सकते हो, बहुत सारे फिल्टर हैं, ठीक है। उसके बाद में और भी मैं आपको बता देता हूँ, एरो की पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर वैगनेट है तो इसका वैगनेट भी एनेबल कर सकते हो, डिसेबल कर सकते हो। इसके अलावा वॉल्यूम है तो वॉल्यूम में यहाँ पर देखिए वॉल्यूम एनवलोज पे है तो इस पर भी आप अपने अकॉर्डिंग जो भी करना चाहते हो सेटिंग कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में एरो की पर क्लिक करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर EQ का ऑप्शन है, यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग अपनी आवाज़ को चेंजिंग करना चाहते हो तो कर सकते हो, जैसे इको करना चाहते हो या स्टूडियो वाली आवाज़, कोई भी जो भी रॉक है, इसके अलावा ट्रबल है, बास बूस्टर है, बास रेड्यूस है, जो भी करना चाहते हो यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा और भी मैं बताता हूँ, यहाँ पर देखिए वॉइस चेंजर, यहाँ से आप वॉइस को चेंज भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। जो भी जैसे छोटे बच्चे की या गर्ल्स की या मेंस की या ओल्ड मैन की, जो भी अपने अकॉर्डिंग यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में एरो की पर क्लिक करेंगे। उसके अलावा यहाँ पर ट्रांसकोड है, ट्रांसकोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आप अपने अकॉर्डिंग रिजोल्यूशन फ्रेम रेट यहाँ पर बताएगी और क्वालिटी। और इसके अलावा यहाँ पर देखिए apply to all video clip and layer using the video, तो यहाँ पर आपको कोई छेड़छाड़ी नहीं करनी है, तो क्रॉस पर मैं क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में जैसे कि ये वीडियो पूरा कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद में जैसे कि आपको यानी ये वीडियो एक्सपोर्ट करना है, ठीक है, तो आपको यानी ऊपर जाना है यहाँ पर एक्सपोर्ट पर, और यहाँ पर इसका रिजोल्यूशन फुल एचडी आपको रखना है। इसके अलावा फ्रेम रेट अपने यानी तीस, तीस पे रखना है, जो भी आपका सपोर्टेड डिवाइस है, ठीक है। जैसे आपका सपोर्ट, सपोर्टेड डिवाइस उसकी फ्रेम रेट यानी आप 25 रख सकते हो, 24 रख सकते हो अपने अकॉर्डिंग, और इसका जो बीट रेट है वो हाई भी रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद में save video, save as video पर क्लिक करेंगे तो ये वीडियो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। एक्सपोर्ट होने के बाद में मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए ये एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो गया। अब एक्सपोर्ट होने के बाद में मैं आगे का प्रोसेस बताता हूँ कि वीडियो कैसा एक्सपोर्ट हुआ है, ठीक है ना। तो देखिए ये एक्सपोर्ट हो गया। अब मैं यहाँ पर प्ले करके आपको बताता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं प्ले के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद में यहाँ पर वीडियो प्लेयर पर क्लिक करता हूँ, फिर देखिए यहाँ पर ये वीडियो एक्सपोर्ट हो गया। तो कितना अच्छा यानी वीडियो यानी एडिटिंग हुआ है, और यहाँ पर फुल एचडी क्वालिटी में ये बन के तैयार हो गया, देखिए, ठीक है। तो अब देखिए जैसे कि मैंने पूरी एडिटिंग करना तो आपको सिखा दिया। अब जैसे कि यहाँ पर जैसे कि मुझे कोई टेक्स्ट लिखना है तो यहाँ पर लेयर पे जाऊँगा, टेक्स्ट पर जाऊँगा और यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग कोई भी लिखूँगा। जैसे कि सब्सक्राइब करें, यहाँ पर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जैसे सब्सक्राइब नाउ, ठीक है, ये मैंने लिख दिया। उसके बाद में मैं ओके कर दूँगा। ओके करूँगा तो ये सब्सक्राइब नाउ यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद में इसको थोड़ा सा जूम कर दूँगा। उसके बाद में यहाँ पर अपने यहाँ पर डबल ए पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जैसे कि मैं कोई भी रोबोटो ब्लैक वाला जो फॉन्ट ले लूँगा। उसके बाद मैं ओके कर दूँगा। ओके करने के बाद में यहाँ पर और भी मैं बताता हूँ, जैसे कि डबल ए पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक प्लस आइकॉन का ऑप्शन दिख रहा है। अगर आपके पास में कस्टम फॉन्ट है, अगर आपने गूगल क्रोम के माध्यम से डाउनलोड किए हुए हैं तो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। प्लस आइकॉन पर क्लिक करके आपके पास में जिप फाइल होगी, उसको आप एक्सट्रैक्ट करके इसमें ऐड कर सकते हो, ठीक है। चलो यहाँ पर उसके बाद में ये सब्सक्राइब नाउ हुए। अब सब्सक्राइब नाउ मैंने लिख दिया। इसके बाद में जैसे इसका कलर है तो कलर पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ये मैंने रेड वाला कलर कलर सेट कर दिया। उसके बाद में यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे करेंगे तो यहाँ पर देखिए शेडो, इसका outline, text option, glow, background colour. तो बैकग्राउंड कलर पर हम क्लिक करेंगे, इसको एनेबल करेंगे। उसके बाद में फुल फुल बैकग्राउंड पर क्लिक करेंगे तो यानी ये फुल आ जाएगा। और यहाँ पर जो ये बॉक्स दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे, इस पर हम जैसे कि वाइट वाला ये कलर लेंगे और इसको फुल करेंगे और ओके करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये वाइट पट्टी आ गई और इसके बाद में इसको नीचे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर लगा सकते हैं, ठीक है। ये लगाने के बाद में मैं आपको यानी इस एरो की पर क्लिक करना है, दोबारा एरो की पर क्लिक करना है। उसके बाद में वापस इस टेक्स्ट पर क्लिक करना है, इन एनिमेशन में जाना है और स्लाइड आउट यहाँ पर कोई भी, जैसे कि मैं लेटर बाई लेटर को सेलेक्ट करूँगा और इसकी टाइमिंग को 1.5 के समथिंग रखूँगा। उसके बाद में एरो की पर क्लिक करेंगे, दोबारा एरो की पर क्लिक करेंगे। ये टेक्स्ट लिखना मैंने आपको बता दिया, ठीक है। उसके बाद में जैसे रनिंग रनिंग टेक्स्ट आपको लिखना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, लेयर पे जाना है, टेक्स्ट पे जाना है और यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर जैसे लाइक एंड शेयर, उसके बाद में लिखना है करना ना भूले, ठीक है। जैसे कि मैं लिखता हूँ करना, उसके बाद में ना भूले, ठीक है। ये जैसे मैंने लिख दिया। उसके बाद में इसको ओके करेंगे। ओके करने के बाद में इस टेक्स्ट को थोड़ा सा जूम करेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे यानी रनिंग वाले टेक्स्ट बनाना है। यहाँ पर आपको यानी इसको रखना है, ठीक है। उसके बाद में आपको लेके जाना है इसको यहाँ पर, कहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। पहले इसका कलर हम पहले सेट कर देते हैं। तो आपको डबल ए पर क्लिक करना पहले। उसके बाद में इसका बो यानी फॉन्ट है तो यहाँ पर मैं अपने अकॉर्डिंग यानी इसका फॉन्ट है रोबोटो ब्लैक और ओके कर देता हूँ, ठीक है। ओके करने के बाद में इसका कलर है तो कलर अपने अकॉर्डिंग कोई भी सेट कर सकता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर पीला कलर, ये येलो कलर को सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद में यहाँ पर नीचे आएंगे तो बैकग्राउंड कलर पर क्लिक करेंगे, इसका एनेबल कर देंगे और इसको फुल बैकग्राउंड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर इस बॉक्स पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ब्लैक वाला सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर इसकी भी फुल कर देंगे, ठीक है, और ओके करेंगे। ओके करने के बाद में अब मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर एरो की पर क्लिक करना है, एरो की पर क्लिक करना है और इस टेक्स्ट को यहाँ पर इधर लेके जाना है, टेक्स्ट पर क्लिक करना है और इधर लेके जाना है, ठीक है, आपको राइट में, ठीक है, पीछे लेके जाएंगे। अब आपको क्या करना पड़ेगा, इसके इस चाबी पर चाबी पर क्लिक करना है और इसके बाद में इस प्ले हेड को थोड़ा सा पीछे लेके जाना है और यहाँ पर आपको यहाँ पर प्लस पर क्लिक करना है। उसके बाद में इसको यहाँ से पकड़ के लेफ्ट में लेके जाना है, ठीक है, लेफ्ट में लेफ्ट में लेके जाना है और यहाँ पर छोड़ देना है और उसके बाद में ओके करना है। ओके करने के बाद में इसको यहाँ से खींच के आगे लेके जाना है, ठीक है, आगे लेके जाना है। तो यहाँ पर मैं आगे लेके एक बार इसको टेक्स्ट को लेके जाता हूँ। इसके बाद में ओके करते हैं। अब देखते हैं प्ले करके कि यानी सेट हुआ कि नहीं हुआ। अब प्ले करके देखते हैं एक बार। तो देखिए ये रनिंग टेक्स्ट हो गया, ठीक है। रनिंग टेक्स्ट होने के बाद में आपको क्या करना पड़ेगा और भी मैं बता देता हूँ, ठीक है। ये उसके बाद में यहाँ पर देखिए इफेक्ट भी डाल सकते हो, ठीक है। तो जैसे कि इफेक्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए बेसिक इफेक्ट आ गया है। यहाँ पर जैसे ब्लर आपको लगाना है तो ब्लर भी कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा लेयर पे वापस जाएंगे तो यहाँ पर हैंड राइटिंग का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो पेंसिल के आइकॉन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जैसे कि आपको रेक्टेंगल यानी सेलेक्ट करना है तो रेक्टेंगल पर क्लिक करेंगे और नीचे जो ब्लैक ब्लैक डॉट दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर चौथे नंबर वाला डॉट पर आपको क्लिक करना है और उसके बाद में आपको यहाँ से आपको रेक्टेंगल से सेलेक्ट करना है, ठीक है। कोई भी अगर आपको कोई चीज़ बतानी है तो आप हाईलाइट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद में ओके करेंगे, ठीक है। ओके करने के बाद में ये सेट हो जाएगा। उसके बाद में इसमें इन एनिमेशन भी दे सकते हैं। इन एनिमेशन में आप ड्रॉ बाई स्ट्रोक कर सकते हो और इसकी टाइमिंग को 1.5 के समथिंग रख सकते हो, ठीक है। उसके बाद में एरो की पर क्लिक करेंगे, ये हो गया फीट, ठीक है। इसके बाद में जैसे कि आपको वॉइस ओवर करना है तो आप रिकॉर्ड पर क्लिक करके आप वॉइस ओवर भी कर सकते हो। देखिए वाइल यूजिंग द ऐप, इस पर क्लिक करके आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपके सामने स्टार्ट का ऑप्शन आएगा, आप स्टार्ट भी कर सकते हो ओके करके, ठीक है। उसके बाद में आपको बैक आना है, मैं बैक भी आपको बता देता हूँ। तो सारी प्रक्रिया मैंने आपको बता दी। अब आपको ऊपर देखिए लेफ्ट में आपके सामने थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डुप्लीकेट भी इसका पार्ट्स बना सकते हो। इसके अलावा आप फ्रंट में फ्रंट में कर सकते हो, बैक में कर सकते हो। इसके अलावा सेंड बैकवर्ड कर सकते हो, सेंड टू बैक कर सकते हो, सेंटर सेंटर में कर सकते हो, या अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। इसके अलावा कोई भी क्लिप को यानी आपको वापस लानी है तो यहाँ पर ये कर सकते हो अंडो रेडो, ठीक है। इसके अलावा डिलीट करना चाहते हो तो कर सकते हो। ये सारी प्रक्रिया आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो, ठीक है ना, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर देना ताकि मेरे आने वाले लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और कमाल की ट्रिक्स के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।